सासें हो रही है कम, आओ मिलकर पेड़ लगाए हम, आओ मिलकर पेड़ लगाए हम इन्ही पंतियों के साथ मैं दपिका जोशी, बाचलर अफ एजुकेशन, सेकिन इयर से आप सभी का आमरपाली ग्रुप आफ इन्सिट्यूट्स में स्वागत एवं अभिनांदन करते हूं जैसा कि आप जानते हैं व्रक्षा रोपण कार्यमहान, व्रक्षा रोपण कार्यमहान, एक पेड़ सोब पुत्र समान आज व्रक्षा रोपण के इस सुब अवसर पर आमरपाली ग्रुप आफ इन्सिट्यूट्स के प्रांगण में व्रक्षा रोपण एक पेड़, एक संकल कार्यक्रम में मैं आप सभी का स्वागत करती हूं और इसी कार्यक्रम का शुबारंब करने के लिए हमारे बीच, हमारे मानी अतिती श्रीप बंसिदर भगत जी मौजूद हैं सावन का महिना है, हर तरफ हर्याली रहती है, और सभी को यह माहा बड़ा प्री रहता है, और स्थान स्थान पर रक्षा रोपण के कारिकम होते हैं ब्रक्ष हमारे लिए एक जीवन है, एक जहां फल देते हैं, चाया देते हैं, वहीं यह पानी भी देते हैं और यह बिल्कुल कटू सक्या है, जिस तरह से पर्यावन बिगढ रहा है, अगर यही हालत रही तो बीस सालों के बाद लोगों को ऑक्सिजन का सिलिंडर अपने पीठ पले के चलना पड़ेगा, इसके लिए ब्रक्षों की रक्षा करना नितान ताउश्यक है, क्योंकि एक इसको अपना अगर पूरा जीवन जीता है तो कम से कम 30 व्याँ अक्षिजन चाहिए, जितना 30 व्यूडक्ष ऑक्षिजन बनाते इतने उक्षिजन चाहिए, मैं आमरपाली इसक्टीूट के परवंदग और आमरपाली इसकूट की बच्चों को बधाई देता हो कि उन्होंन जो बिल्कुल एकदम टी नेचर के हैं हाई स्कूल इंटर और बी ए के बादचे हैं और अब नसे का ने टेंट किया है ड्रक्स में इसमेक बहुत तेजी से बढ़ रहा है यह जो जीवन को बिल्कुल खतम कर देता है जीवन में एक प्राइब के नासूर है तो मैं सब से निव प्रिति के लोग हैं अपना नहें और उनको भी रोकने का प्रयात करें नहीं तो नसा भारत को खोकला कर देगा इसमें कोई दोरा नहीं यह बहुत बड़ा विदेशी सडियन्त है कि भारत के नौजवानों को खोकला करके भारत को कमजोर करने का है तो नसे के खिलाप एक थायुदा आप सबको सावन के इस हरियाली पर पर हरेला पर शुब कमन्या बढाई है हर सास का कर्द चुकाएंगे, आओ मिलकर व्रक्ष लगाएंगे, आओ मिलकर व्रक्ष लगाएंगे, अंत मैं यही कहना चाहती हूँ कि, अटेजय करणा ह़् जद औ्लिडड़ रमस्ट अ dall okay, But if you plant a tree, you plant a life. So keep planting more and more trees. Thank you.